Welcome to Dronacharya education study. Friends, इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे 2019 का क्वेश्चन पेपर। जैसे कि पार्ट वन में ऑलरेडी हम डिस्कशन कर चुके हैं इंग्लिश और जीके का जो भी क्वेश्चन आता है। इस वीडियो में हम रीजनिंग और मैथमेटिक्स का जो क्वेश्चन आता है सभी को यहाँ पर हम डिस्कशन कर लेंगे। तो ऑलरेडी हम ट्वेंटी का क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं, जो कि हंड्रेड क्वेश्चन आप जाकर देख सकते हो, प्लेलिस्ट में सब कुछ यहाँ पर हम डाल दिए हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए आप प्रिपरेशन करना चाहते हो तो इस वीडियो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन को। तो इसका पीडीएफ भी हम ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हो बहुत सारे वीडियो हम प्रोवाइड कर दिए हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो कि जीके का क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी फाइव क्वेश्चन से यहाँ पर लेके फिफ्टी क्वेश्चन तक तो यहाँ पर हम डिस्कशन कर लेंगे। जैसे कि रीजनिंग और मैथमेटिक्स का क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन जो है, if eighty four into thirteen is equal to eight और thirty seven into thirteen is equal to six, twenty six into eleven is equal to six, then fifty six into twenty two is equal to क्या होगा। तो इस इसमें आपको क्या करना होगा, देख सकते हो एक पैटर्न यहाँ पर चल रहा है, उसको आपको पहचानना होगा। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो एट्टी फोर इंटू थर्टीन, तो एट यहाँ पर कैसे हो रहा है, तो यहाँ पर आपको देखना होगा। यहाँ पर हम आपको बता देते हैं एट्टी फोर जो है एट प्लस फोर यहाँ पर ट्वेल्व है और यहाँ पर थर्टीन जो है वन प्लस थ्री यहाँ पर फोर हो रहा है, तो ट्वेल्व पे माइनस फोर यहाँ पर कर देंगे तो यहाँ पर एट आ जाएगा। तो इस पैटर्न रही यहाँ पर ये चल रहा है। जैसे कि हम थर्टी सेवन का यहाँ पर देखें तो थ्री प्लस सेवन जो है टेन हो जाएगा और वन प्लस थ्री जो है फोर, तो यहाँ पर हम माइनस करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर सिक्स आ जाएगा। तो ऐसे हम ट्वेंटी सिक्स और इलेवन को दे, देख सकते हैं, सिक्स प्लस टू यहाँ पर एट हो जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस करेंगे तो यहाँ पर सिक्स हो जाएगा। तो ऐसे आप देख सकते हो फिफ्टी सिक्स इंटू ट्वेंटी टू में फिफ्टी सिक्स यहाँ पर इलेवन हो जाएगा और ट्वेंटी टू जो है यहाँ पर फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो आएगा सेवन, तो सेवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी में यहाँ पर आप देख सकते हो सेवन इसका सही आंसर है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट देखें तो फ्रेंड्स थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन जो है, the ratio of the boys and girls in the school is three is to two. तो एक स्कूल में जो है बॉयज़ एंड गर्ल्स का रेशियो यहाँ पर थ्री इज टू टू आपको दिया गया है। Twenty percent of the boys and the twenty five percent of the girls are scholarship holder. तो Twenty percent of the boys और twenty five of the girls को यहाँ पर स्कॉलरशिप दिया जाएगा। The percentage of the students who are scholarship holders, तो टोटल परसेंट से यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर स्कॉलरशिप पाएंगे उनका कितना परसेंट होगा। तो यहाँ पर हम कैसे करेंगे, आपको फर्स्ट यहाँ पर लिखना होगा, देख सकते हो कैसे हम यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे, वहाँ पर इसको आपको देखना होगा। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं बॉयज़, तो यहाँ पर बॉयज़ लिख लेंगे, तो यहाँ पर गर्ल्स, तो यहाँ पर आपको दिया गया जो कि थ्री इस टू टू यहाँ पर रेशियो है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इंटू टेन कर देना है और यहाँ पर भी इंटू टेन कर देना है। तो इंटू टेन इंटू टेन दोनों से करेंगे तो यहाँ पर कुछ आपको फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ यहाँ पर चेंजेस नहीं होगा। तो ये हो जाएगा थर्टी और ये हो जाएगा ट्वेंटी। तो यहाँ पर आपको बोला कि देखिए twenty percent of the boys, तो ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर हो जाएगा सिक्स, तो सिक्स बॉयज़ यहाँ पर आ गए। और twenty five percent of the girls, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट को हम लिख सकते हैं जैसे कि ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड को हम लिख पाएंगे वन बाय फोर, तो वन बाय फोर यहाँ पर आ जाएगा फाइव, तो यहाँ पर फाइव गर्ल्स आ गए। तो यहाँ पर सिक्स बॉयज़ और फाइव गर्ल्स आ गए। तो यहाँ पर हम इंक को थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप होल्डर, तो टोटल स्कॉलरशिप होल्डर यहाँ पर बॉयज़ एंड गर्ल मिल मिलकर कितना हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा। तो टोटल यहाँ पर जो स्कूल्स का जो स्टूडेंट्स है यहाँ पर कितना हो जाएंगे, टोटल यहाँ पर हम देखें तो थर्टी यहाँ पर हो गए, यहाँ पर ट्वेंटी, तो टोटल यहाँ पर फिफ्टी। तो इलेवन जो है टोटल स्कॉलरशिप होल्डर है, तो फिफ्टी यहाँ पर टोटल स्टूडेंट्स, तो इलेवन स्कॉलरशिप होल्डर और फिफ्टीन यहाँ, फिफ्टी यहाँ पर टोटल स्टूडेंट्स, तो eleven by fifty into hundred यहाँ पर कर देंगे तो जो कि टोटल नंबर ऑफ कितना परसेंटेज यहाँ पर स्टूडेंट्स यहाँ पर स्कॉलरशिप होल्डर है यहाँ पर आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कट जाएगा फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इलेवन इंटू टू यहाँ पर ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू परसेंट ऐसा स्टूडेंट्स है जो कि स्कॉलरशिप होल्डर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स ऑप्शन डी में इसका सही आंसर है ट्वेंटी टू, यहाँ पर इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, यहाँ पर परसेंटेज आ जाएगा। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कशन करें तो फ्रेंड्स जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो ये ब्लड रिलेशन का एक क्वेश्चन है friends, thirty seven number question, if A plus B means A is the daughter of B, A is the daughter of B और ए इंटू बी मीन्स यहाँ पर बोला गया है A is the son of the B and A minus B means A is the wife of B, then the P pro P into Q minus S means. तो यहाँ पर कैसे निकालना होगा, तो यहाँ पर आपको साइन को देखना है। तो क्वेश्चन में आपको बोला गया देखिए P into Q minus S, यहाँ पर आपको रिलेशन निकालना होगा। तो यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स पी इंटू क्यू मतलब क्यू मतलब इंटू का मतलब क्या है, इंटू का मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो ए प्लस बी में जो है, sorry friends A into B में जो है A is the son of the B, तो P is the son of Q. तो यहाँ पर आपको कैसे लिखना होगा, पी को यहाँ पर आप लिखना होगा पी इज द सन, तो पी का यहाँ पर मेल है तो यहाँ पर आपको प्लस देना है, पी इज द सन। तो जो भी मतलब ज़्यादा एज वाले हैं आपके पापा जैसे कि दादी जी, यहाँ पर आपको ऐसे लिखना होगा, देख सकते हो यहाँ पर हम पी इज द सन, तो पी सन है किसका, क्यू का, तो क्यू को हम ऊपर लिखेंगे, यानी कि हम आ, मतलब दादाजी का यहाँ पर लिखे तो क्यू के ऊपर ही फिर उस उनके पिताजी का नाम यहाँ पर हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हो गया P is the son of the Q, ऐसे आप लिखना है। फिर देख सकते हो जो कि माइनस एस है, माइनस एस मतलब क्यू के साथ ही है, तो एस का जो रिलेशन है यहाँ पर क्यू के साथ है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे जो कि है माइनस का मतलब क्या है, A is the A minus B means A is the wife of Q B. तो यहाँ पर आपको क्या लिखना होगा, ओके फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर हम लिखे थे पी प्लस यहाँ पर क्यू आया था, तो क्यू का जो रिलेशन है फ्रेंड्स यहाँ पर एस के साथ क्या होगा, Q is the wife of क्या होगा एस, तो यहाँ पर एस क्या होगा, एस इसका हस्बैंड हो गया। तो यहाँ पर हम मेल के हिसाब से देखें तो मेल को हम प्लस लिखेंगे और जो फीमेल है यहाँ पर हम माइनस लिखेंगे। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन में क्या बोला है कि देखिए आप ऑप्शन के हिसाब से देख सकते हो इस चार ऑप्शन से कौन सा यहाँ पर सही होगा। ऑप्शन ए में जो है S is the father of the P, S is the father of P, तो एस फादर है पी का, तो ये सही आंसर है फ्रेंड। जैसे कि आपको पता है पी क्यू जो है इसका मदर हो गया और एस जो है इसका फादर हो गया, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ऐसे आपको पता लगाना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स 38 नंबर क्वेश्चन जो है ये टाइम एंड वर्क से यहाँ पर क्वेश्चन एक आया है, यहाँ पर हम कैसे यहाँ पर कर सकेंगे इसको। बोला गया है देखिए a man dig a trench in three days, another man B another man यहाँ पर बोला गया फाइव डेज में कर लेता है एंड थर्ड मैन जो है यहाँ पर सिक्स डेज में कर लेता है। तो यहाँ पर आपको कैसे लिखना होगा, ऐसे आप लिख सकते हो ए मैन जो है इसको हम ए ले लेते हैं, तो जो ए जो है वो थ्री डेज में कर लेता है किसी भी वर्क को, तो यहाँ पर टोटल वर्क यहाँ पर आपको दिया नहीं है, तो बी यहाँ पर जो है यहाँ पर फाइव डेज में कर लेता है किसी भी वर्क को, और सी जो है मैन थर्ड जो है यहाँ पर सिक्स डेज में कर लेता है। तो यहाँ पर आपको क्या निकालना होगा कि देख सकते हो आपको टोटल वर्क पता नहीं है तो यहाँ पर कैसे निकाल सकते हो। टोटल वर्क आपको निकालने के लिए आपको एलसीएम लेना होगा, तो इन तीनों का हम एलसीएम जब लेंगे देख सकते हो थ्री फाइव और सिक्स, तो थ्री फाइव और सिक्स का आपको यहाँ पर एलसीएम लेना होगा। जैसे कि यहाँ पर थ्री हम ले तो यहाँ पर फाइव आ जाएगा, यहाँ पर टू, तो एलसीएम से आपको सभी को इंटू करना होगा, जैसे कि थ्री वन फाइव टू, तो यहाँ पर थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन इंटू टू, तो यहाँ पर टोटल वर्क तो आपको कैसे लिखना होगा देख सकते हो, यहाँ पर हम लिख देते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो टोटल वर्क आपको यहाँ पर लिखना होगा। टोटल वर्क जो है यहाँ पर थर्टी इसका टोटल वर्क हो गया। तो यहाँ पर आपको फिर आपको निकालना होगा कि वन डे वर्क कितना होगा। तो सभी का वन डे वर्क कितना होगा, ए का कितना होगा, बी का कितना होगा और सी का कितना होगा। तो वन डे वर्क आपको निकालने के लिए क्या करना होगा, ये डेज है, ये डेज है, ये डेज है। तो किसी भी वर्क को ए देख सकते हो टोटल वर्क जो है थर्टी हो गया, तो थर्टी वर्क को ए जो है थ्री डेज में कर लेता है। तो वन डे वर्क कितना होगा ए का, कैसे निकाल पाओगे, थर्टी बाय थ्री, तो यहाँ पर टेन हो जाएगा। और बी का कितना हो जाएगा, थर्टी बाय फाइव सिक्स हो जाएगा, और डी का जो हो जाएगा फाइव। तो यहाँ पर वन डे वर्क, तो वन डे वर्क जो है ये एफिशिएंसी भी कहलाता है। वन डे वर्क को हम एफिशिएंसी भी मतलब कह सकते हैं, मतलब इनका एफिशिएंसी है ये वन डे वर्क मतलब एफिशिएंसी। तो यहाँ पर आपको बोला कि देखिए टुगेदर मिलकर उसी वर्क को कितने दिन में ख़त्म कर लेंगे। तो टुगेदर मिलकर देख सकते हो वन डेज में कितना काम हो जाएगा, टेन सिक्स फाइव को यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा इलेवन, यहाँ पर ट्वेंटी वन। तो एक दिन में दो तीन जन मिलकर यहाँ पर ट्वेंटी वन काम यहाँ पर कर लेंगे। तो थर्टी वर्क को कितना डेज लग जाएगा, तो यहाँ पर हम thirty divided by twenty one कर लेंगे तो इसका यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री सेवन थ्री या यहाँ पर टेन हो जाएगा और यहाँ पर थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो टेन बाय सेवन इसका सही आंसर है। यहाँ पर आप देख सकते हो टेन बाय सेवन डेज इसका सही आंसर है। तो यहाँ पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, हम आपको बाद में समझा देंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो थर्टी नाइन नंबर जो क्वेश्चन है, how much is the thirty percent of the five hour forty minutes. तो फाइव आवर फोर्टी मिनट्स का थर्टी परसेंट कितना होगा यहाँ पर आपको बोला है। तो फाइव आवर को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू सिक्सटी, तो यहाँ पर मिनट में यहाँ पर हम चेंज कर लेंगे तो यहाँ पर 300 मिनट आ जाएगा, प्लस यहाँ पर 40 मिनट्स है तो टोटल हो गया 340 मिनट्स। तो 340 मिनट्स का यहाँ पर हम 30 परसेंट निकाल लेंगे। तो 30 परसेंट आपको निकालने के लिए यहाँ पर जीरो जीरो को आप काट सकते हो। थर्टी फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन टेन, तो वन जीरो टू मिनट आ जाएगा। तो वन जीरो टू मिनट को हम कैसे लिख पाएंगे, सिक्सटी मिनट हो गया वन आवर और फोर्टी टू मिनट्स यहाँ पर बच जाएगा। तो one hour forty two minutes इसका राइट आंसर है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो एक नंबर सीरीज का एक क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो एटीन, फोर्टीन, ट्वेल्व, फोर्टीन और एटीन। तो यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स जैसे ही पैटर्न से आपको पता लग गया होगा, यहाँ पर हम देखें तो एटीन से ट्वेल्व हो रहा है तो यहाँ पर माइनस सिक्स है, ट्वेल्व से एटीन यहाँ पर प्लस सिक्स है। तो यहाँ पर हम देखें तो फोर्टीन से फोर्टीन प्लस जीरो, तो यहाँ पर फोर्टीन से फोर्टीन प्लस जीरो। तो यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स फोर्टीन इसका राइट आंसर है। बट फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हम कुछ डाउट है फ्रेंड्स, आपको भी यहाँ पर एक मतलब निकालना होगा। हम आपको यहाँ पर होमवर्क जैसा यहाँ पर दे रहे हैं, आपको भी एक बार इस क्वेश्चन को कर लेना है फ्रेंड्स, इसका सही आंसर क्या होगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो friends change the sign to find the equations. तो इस इक्वेशन को हम सॉल्व करने के लिए साइन यहाँ पर चेंज करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हो आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करने से जीरो आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या क्या चेंज करने से यहाँ पर जीरो आ जाएगा, जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखें तो इस प्लस को जो है, इस प्लस को हम इंटू में चेंज कर लेने से यहाँ पर एक क्वेश्चन जीरो हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हो ट्वेंटी एट, यहाँ पर हम लिखे तो ट्वेंटी एट माइनस यहाँ पर है तो थ्री प्लस फोर यहाँ पर सेवन हो जाएगा। और इस प्लस को हम इंटू इंटू में लिखे तो देख सकते हो टू इंटू टू यहाँ पर फोर, तो ट्वेंटी एट माइनस ट्वेंटी एट तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो देखिए तो फ्रेंड्स ऑप्शन ए में देखो तो प्लस को यहाँ पर इंटू में चेंज करने से यहाँ पर आप देख सकते हो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो friends which is the largest fraction in, देख सकते हो यहाँ पर आपको पता लग गया होगा कि यहाँ पर फाइव बाई टू दिया गया है, फाइव बाय सेवन दिया गया है और फाइव बाय नाइन दिया गया है। तो यहाँ पर हम देखें तो ऑलरेडी आपको पता लग गया होगा। तो फाइव बाय टू को हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर जो कि न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर यहाँ पर बड़ा है तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा, लार्जेस्ट फ्रैक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर न्यूमरेटर मतलब लिस्ट नंबर है, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ए यहाँ पर देख सकते हो जो कि फाइव बाई टू इसका राइट आंसर है। बट फ्रेंड देखिए इसको हम निकालने के लिए एक ट्रिक यहाँ पर यूज करते हैं, उसी ट्रिक को हम आपको यहाँ पर मतलब बता देते हैं फ्रेंड्स। देखें तो यहाँ पर फाइव बाई टू लिखा हुआ है, फाइव बाई सेवन है और फाइव बाई नाइन है। तो यहाँ पर आपको कैसे निकालना होगा देख सकते हो फ्रेंड्स। ओके, यहाँ पर हम इंक थोड़ा चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको इंटू करना होगा, five into seven thirty five यहाँ पर लिखना होगा और टू इंटू फाइव तो यहाँ पर टेन। तो जहाँ पर भी बड़ा यहाँ पर नंबर आ जाएगा ये बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर फाइव बाई टू बड़ा हो गया। तो फिर आपको क्या करना होगा, फिर फाइव बाई टू को फाइव बाई नाइन के साथ यहाँ पर कंपेयर करना होगा। तो यहाँ पर कंपेयर करके यहाँ पर लिखे तो फ्रेंड्स देखो नाइन इंटू फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव, यहाँ पर आपको लिखना होगा फोर्टी फाइव और टू इंटू फाइव कितना हो जाएगा टेन। तो बड़ा नंबर कहाँ आया, बड़ा नंबर ये फाइव बाई टू में ही आया। तो यहाँ पर फाइव बाई टू इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, देख सकते हो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर देखें तो फ्रेंड्स 43 नंबर क्वेश्चन जो है नॉलेज is coded as. तो नॉलेज यहाँ पर कोडेड किया गया है, देख सकते हो बहुत सारे नंबर है। जनरल को यहाँ पर हम कैसे लिख सकते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हम एक पैटर्न के हिसाब से देखें तो फ्रेंड्स आपको सभी मतलब अल्फ़ाबेट का आपको नंबर यहाँ पर पता लगाना होगा। तो के जो है कितने नंबर में है, एन जो है कितने नंबर में है, ओ में ओ कितने नंबर में है, डब्लू, तो यहाँ पर आपको देखना होगा। तो के जो है फ्रेंड्स यहाँ पर इलेवन नंबर में होता है अल्फ़ाबेट सीरीज में। तो यहाँ पर क्या है, उसी नंबर को हम ऐड कर लेंगे तो यहाँ पर टू आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो के का जो यहाँ पर कोड है टू। तो एन का देखें तो एन जो है फ्रेंड्स ये फोर्टीन नंबर में है, फोर्टीन। तो यहाँ पर वन प्लस फोर को ऐड करें तो फाइव। तो इसी पैटर्न में यहाँ पर आपको कोड यहाँ पर दिया गया है फ्रेंड्स। तो जनरल को हम कैसे लिख सकते हैं, जी का जो कोड है फ्रेंड्स, जी का सेवन होता है, जी सेवन। ई का जो है फाइव, ई फाइव है। एन का जो है फोर्टीन है, तो वन प्लस फोर जो यहाँ पर ऐड जो होगा फाइव फिफ्थ हो जाएगा। तो आर जो है फ्रेंड्स, सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पर फिर एक ई है तो इसका भी फाइव आ जाएगा। तो आर जो है फ्रेंड्स, आर का कोड होता है एटीन, तो वन प्लस एट जो है हो जाएगा नाइन। तो ए का जो है वन है और एल का जो है क्या है, एल का है ट्वेल्व। तो वन प्लस टू को हम यहाँ पर ऐड करके से तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो seven triple five nine one three. तो इसका जो राइट आंसर है option D, seven triple five nine one three इसका सही आंसर है। तो इसी हिसाब से आपको करना होगा इसी क्वेश्चन को। नेक्स्ट यहाँ पर देखें तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस के यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है। The ratio between the speed of the two train is seven is to eight. दो ट्रेन का यहाँ पर आपको स्पीड का रेशियो दिया गया है seven is to eight. If the second train runs the four hundred kilometre in four hours then the speed of the first train is. तो यहाँ पर time and speed and distance का आपको एक मतलब जो फॉर्मेट दिया गया है, हम आपको एक फार्मूला आपको बोल देते हैं। जैसे कि स्पीड, यहाँ पर हम डिस्टेंस निकाले तो डिस्टेंस का जो फार्मूला होता है स्पीड इंटू टाइम इसका फार्मूला है। तो यहाँ पर स्पीड का फार्मूला क्या हो जाएगा, स्पीड का फार्मूला हो जाएगा डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम, और टाइम का फार्मूला हो जाएगा, टाइम का फार्मूला हो जाएगा डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। तो इसी तीन फार्मूला को आपको मतलब याद रखना होगा फ्रेंड्स इसी नंबर को करने के लिए। तो यहाँ पर आपको दिया गया देखिए स्पीड का यहाँ पर रेशियो दिया गया speed of the train A यहाँ पर हम लिख रहे हैं, तो speed of the train B जो है यहाँ पर लिख रहे हैं। तो यहाँ पर सेवन इस टू एट यहाँ पर दिया गया है। बट फ्रेंड देखिए सेकंड ट्रेन जो है, ए, मतलब ट्रेन बी जो है उसका जो दिया गया है देख सकते हो फोर हंड्रेड किलोमीटर वो फोर आवर में जाता है। मतलब यहाँ पर आपको दिया गया है देखिए डिस्टेंस दिया गया है, तो डिस्टेंस जो है फोर हंड्रेड है। तो यहाँ पर हम स्पीड कैसे निकालेंगे, स्पीड का जो फॉर्मूला है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो डिस्टेंस क्या है फोर हंड्रेड है और टाइम जो है फोर आवर, तो इसका जो स्पीड आ गया हंड्रेड किलोमीटर पर आवर। तो ट्रेन बी का जो है हंड्रेड किलोमीटर पर आवर आ गया। तो यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे, बट फ्रेंड देखिए यहाँ पर रेशियो के हिसाब से एट दिया गया है, तो एट रेशियो जो है यहाँ पर हम हंड्रेड लिख पाएंगे। तो यहाँ पर कैसे हो रहा है, एट से हंड्रेड कैसे निकाल पाओगे, तो एट से हंड्रेड मतलब कैसे हो रहा है, तो यहाँ पर हम एट, एट में इंटू करें तो कितना इंटू करने से हंड्रेड होगा एट में, तो हम यहाँ पर लिखे तो हंड्रेड डिवाइडेड बाय एट, तो एट में यानी कि हम हंड्रेड डिवाइडेड बाय एट कर लेंगे तो यहाँ पर एट एट कर जाएगा, तो यहाँ पर हंड्रेड आ जाएगा। उसी के हिसाब से मतलब speed of the train A में भी करना है हंड्रेड डिवाइडेड बाय एट, तो हंड्रेड डिवाइडेड बाय एट यहाँ पर करने से इसका क्या आ जाएगा देख सकते हो। यहाँ पर हम आ, काटे तो टू, यहाँ पर फोर में फोर टू जा एट, एट यहाँ पर आप देख सकते हो टू आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर फोर से जा टू एट आ जाएगा। तो twenty five into seven divided by two, तो ट्वेंटी फाइव इंटू सेवन का वैल्यू कितना आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी फाइव, यहाँ पर थ्री, सेवन टू जा फोर्टीन, इन फोर्टीन प्लस थ्री कितना हो जाएगा सेवनटीन, तो डिवाइडेड बाय टू, तो वन सेवेंटी फाइव बाय टू, तो इसका जो आ जाएगा टू एट जा सिक्सटीन, टू सेवन जा फिफ्टीन पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा एट्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो एट्टी सेवन पॉइंट फाइव इसका सही आंसर है। देख सकते हो eighty seven point five kilometre per hour. तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो मतलब जो भी प्रोसेस हम आपको बता रहे हैं फ्रेंड्स, आप आपको समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, हम आपको ऑलरेडी एक बार आ, मतलब बता देंगे फ्रेंड्स। और एक बार नेक्स्ट देख सकते हो फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन जो है, यहाँ पर आपको फिल इन द ब्लैंक्स आपको बोला, देखिए एक्स जो लिखा गया है उस एक्स में क्या होगा। तो यहाँ पर आपको पैटर्न देखना होगा कि यहाँ पर कैसा पैटर्न है और यहाँ पर कैसा पैटर्न यहाँ पर चल रहा है, तो उसी के हिसाब से यहाँ पर इसका आंसर आएगा। तो यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे, पहले आपको क्या करना है कि देख सकते हो ट्वेंटी फाइव से यहाँ पर फोर आपको माइनस कर देना है। ट्वेंटी फाइव से फोर गया तो यहाँ पर कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन आएगा। तो इसी ट्वेंटी वन में आपको इस ट्वेंटी फाइव को ऐड कर देना है। ट्वेंटी फाइव यहाँ पर ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी सिक्स आ जाएगा। देख सकते हो ऑप्शन, ऑप्शन मतलब इसका जो है नीचे यहाँ पर फोर्टी सिक्स लिखा हुआ है। तो ऐसे यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स थर्टी नाइन से यहाँ पर हम एटीन को माइनस कर लेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा नाइन से एट जा वन, थ्री वन जा टू, तो ट्वेंटी वन आ गया। फिर यहाँ पर तो ट्वेंटी वन में हम थर्टी नाइन को फिर ऐड कर लेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा सिक्सटी। तो इसी पैटर्न में यहाँ पर इसका आ, मतलब आंसर इसका आ जाएगा। तो ऐसे आपको करना है थर्टी टू, थर्टी टू जो है थर्टी टू माइनस इलेवन करना है फर्स्ट, तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो ट्वेंटी वन में आपको फिर थर्टी टू को ऐड कर लेना है, तो इसका जो आंसर है देख सकते हो two one two plus one यहाँ पर थ्री और five plus two three, five plus three two sorry friends two plus three five, तो इसका जो राइट आंसर है फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री इसका राइट आंसर है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो आपको यहाँ पर एक ग्राफ जैसा, मतलब ग्राफ नहीं है ये डाटा इंटरप्रिटेशन का ये क्वेश्चन है। जैसे कि आप देख सकते हो During the year 2004 and 2009 the number of the presented and the pass candidates uh, from the six state. तो यहाँ पर आपको सिक्स स्टेट दिया गया है, state A B C D E और एफ, तो सिक्स है। तो यहाँ पर आपका ईयर भी दिया गया है 1994 से 1999 तक दिया गया है और प्रेजेंटेड और पास यहाँ पर स्टूडेंट्स का नंबर दिया गया है, जितना प्रेजेंटेड थे और पास कितना हुए, तो यहाँ पर आपको दिया गया है। तो यहाँ पर फाइव क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर 2019 में क्वेश्चन आया था। बट फ्रेंड देखिए 2020 में ऐसा क्वेश्चन नहीं आता और 2018 में भी इसका मतलब डाटा इंटरप्रिटेशन से क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे इसी सभी क्वेश्चन को। तो फर्स्ट आपको यहाँ पर दिया गया है कि 46 नंबर जो है, what is the approximate percentage of the pass candidates jointly from the all the states to the presented candidates in the 1994। तो 1994 में जो है स्टूडेंट्स यहाँ पर देख सकते हो पास कैंडिडेट्स, तो जितना भी यहाँ पर पास कैंडिडेट्स है सभी स्टेट्स का, ऑल द स्टेट्स यहाँ पर बोला गया सिक्स स्टेट्स का, तो पास कैंडिडेट्स कितना परसेंटेज है प्रेजेंटेड स्टूडेंट्स के लिए, मतलब प्रेजेंटेड स्टूडेंट्स के हिसाब से यहाँ पर पास का जो है स्टूडेंट्स कितना है। तो यहाँ पर आपको सभी पास का यहाँ पर ऐड कर लेना है और सभी प्रेजेंटेड का जो यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर हम ऑलरेडी आपको मतलब ये हम कैलकुलेट कर दिए हैं। तो पास का जो स्टूडेंट्स है फ्रेंड्स टोटल एट एट्टी स्टूडेंट्स है और जो है प्रेजेंटेड का जो है नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो एटी मतलब एट हंड्रेड एट्टी जो है nine hundred nine thousand two hundred का कितना परसेंट है, तो यहाँ पर आपको हंड्रेड कर लेना है, तो जीरो जीरो कर जाएगा और इसका आंसर जो आ जाएगा नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। तो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, जो कि यहाँ पर आप टेन को यहाँ पर हम लिख सकते हैं अप्रोक्सीमेट परसेंट यहाँ पर बोला गया है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो friends, which of the following states has the maximum percentage of the pass candidates to the presented candidates in, in the 1996। तो 1996 के हिसाब से देखें तो किसका यहाँ पर पास कैंडिडेट्स ज़्यादा परसेंट है, मतलब पास के हिसाब से देखें तो, तो सभी में आपको यहाँ पर एक बार देखना होगा। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, देख सकते हो 1996 में जो है फर्स्ट स्टेट्स का यहाँ पर देखें तो 120 डिवाइडेड बाय 1100 इंटू हंड्रेड आपको करना होगा, तो इसका परसेंटेज कितना आ जाएगा यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना होगा। बट फ्रेंड देखिए ऑलरेडी हम यहाँ पर कैलकुलेट कर लिए हैं फ्रेंड, जैसे कि ऑप्शन डी, मतलब ऑप्शन डी यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि इसका सही आंसर है। ई, ई जो स्टेट्स है यहाँ पर इसका मैक्सिमम परसेंटेज है और इसका जो परसेंटेज है आपको पता लगाना होगा क्या क्या है, और जो हम पता लगा है फ्रेंड्स 11.4, 11.4% इसका है। जैसे कि ऑप्शन स्टेट्स ई का यहाँ पर हम देखें तो कैलकुलेट करें तो 1996 का 160 डिवाइडेड बाय 1400 इंटू हंड्रेड आपको करना होगा, तो इसका आंसर जो आएगा 11.4%, ये मतलब ज़्यादा परसेंट इसका पास मतलब पास स्टूडेंट्स है। तो ये 47 नंबर हो गया, आपको देखना होगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखें तो 48 नंबर क्वेश्चन जो है, what is the percentage of the pass candidates jointly from the state C in the 1995 and 1998। तो 1995 एंड 1998 का जो यहाँ पर आपको बोला है, जो कि पास कैंडिडेट्स का परसेंट, मतलब pass candidates to the presented candidate, जैसे कि स्टेट्स बी का, तो स्टेट सी का जो है 1995 और 1998 का आपको पास कैंडिडेट्स का यहाँ पर ऐड कर लेना है, और स्टेट्स बी का 1994 एंड 1997 का प्रेजेंटेड कैंडिडेट्स का यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर कितना परसेंट यहाँ पर होगा, यहाँ पर हम निकाले तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स 48 नंबर जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स ऑप्शन डी, तो इसका नॉन ऑफ दिस आ रहा है, पर आपको एक बार कर लेना है फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है आपको और एक बार कर लेना है। 11.2, 11.2 इसका परसेंट आ रहा है, बट फ्रेंड्स ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ पर हम नॉन ऑफ दिस यहाँ पर हम लिख सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट देख सकते हो 49 नंबर जो क्वेश्चन है, what is the approximate average number of the pass candidates from the state D given year. तो स्टेट डी का आपको पास कैंडिडेट्स का एवरेज आपको निकालना होगा कि यहाँ पर हम टोटल पास कैंडिडेट्स का यहाँ पर ऐड कर लेंगे, डिवाइडेड बाय 6 कर लेंगे। तो यहाँ पर ऐड करने से यहाँ पर जो आ रहा है 885 आ रहा है, डिवाइडेड बाय 6 करेंगे तो इसका जो आंसर आ रहा है forty, one forty seven point five आ रहा है। बट फ्रेंड देखिए यहाँ पर जो अप्रोक्सीमेट यहाँ पर हम देखें तो फ्रेंड्स 148 इसका आंसर आएगा, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो friends which of the following years least percentage of the pass candidates to the presented candidates in the state F. तो स्टेट एफ का यहाँ पर आपको बोला है कि देखिए कौन सा ईयर में यहाँ पर हम देखें तो पास कैंडिडेट्स का मतलब, अ, लीस्ट परसेंटेज है, मतलब सबसे कम परसेंटेज है, सबसे कम परसेंटेज यहाँ पर किसका है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम निकाले तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है 1996। तो 1996 में आपको और एक बार चेक कर लेना है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो 1996 में 140 और 1550 है, तो 140 जो है 1550 का कितना परसेंटेज है यहाँ पर हम निकाले तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर आ रहा है 9.03 इसका राइट आंसर आ रहा है, मतलब राइट आंसर नहीं तो इसका जो आंसर है 9.03, बट सभी का यहाँ पर आपको ऑलरेडी एक बार कर लेना है कि किसका लिस्ट है, तो 9.03 जो है इसका लिस्ट है। तो यहाँ पर हम, अ, 1996 का यहाँ पर हम दे सकते हो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। तो ये हो गया फ्रेंड्स रीजनिंग और मैथमेटिक्स का जो भी क्वेश्चन था ऑलरेडी हम आपको यहाँ पर एनालिसिस के साथ बता दिए हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट पार्ट में जो हम पार्ट बी, पार्ट बी का जो क्वेश्चन है यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे, जैसे कि टीचिंग एप्टीट्यूड का क्वेश्चन आता है, टोटल यहाँ पर 50 क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। तो सभी का हम डिस्कशन करेंगे, आगे बहुत सारे सेशन हमको लाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। आपको इस वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस का अपडेट और नोटिफिकेशन मिल पाएगा, जैसे कि Cucet के बारे में। Thank you friends, thank you for watching, please like share and subscribe. Thank you friends.